नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Good Morning Swadesh. और इस शो में आगे हम आपको बताएंगे आज सुबह सुबह संकेत कैसे मिल रहे हैं ग्लोबल ग्लोबल बाजारों से और दुनिया भर के बाजारों से भी किस तरह के संकेत है ये भी हम आपको बताएंगे। साथ ही खबरों वाले शेयर्स, ब्रोकरेज रिपोर्ट और कमोडिटी मार्केट का पूरा एक्शन भी एक एक करके आपके सामने रखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले एशियाई बाजारों से और काफी अच्छे संकेत मिल रहे हैं। जापान के बाजार की बात करें तो कल की छुट्टी के बाद आज खुले और ऑल टाइम हाई पर निकई कारोबार कर रहा है। करीब चालीस हजार के ऊपर 560 अंकों की तेजी निकई में देखने को मिल रही है। गिफ्ट निफ्टी की भी शुरुआत पॉजिटिव है, 170 अंक ऊपर बाईस हजार के ऊपर के इंडिकेशन मिल रहे हैं गिफ्ट निफ्टी से। हांगकांग के बाजार में दो परसेंट से ज्यादा की तेजी, 380 अंक ऊपर हैं हांगकांग के बाजार। कोरिया के बाजार में भी करीब करीब दो परसेंट की तेजी और चीन के बाजार भी सवा परसेंट ऊपर इस वक्त कारोबार कर रहे हैं। तो काफी शानदार संकेत हैं जापान के बाजार ऑल टाइम हाई पर। और अन्य ग्लोबल मार्केट पर नजर डालें तो अमेरिकी बाजारों से भी काफी अच्छी शुरुआत कल हुई है और डाउ जोन्स में 400 अंकों की तेजी, रिकॉर्ड स्तरों पर बंद हुआ डाउ जोन्स। एस एंड पी 500 भी पहली बार 5200 के ऊपर बंद हुआ और नैस्डैक में भी आ, करीब एक परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली। तो तीनों ही इंडाइसेस रिकॉर्ड लेवल्स पर बंद हुए। वजह थी कल एक बड़ा इवेंट जिस पर कि दुनिया भर के बाजार की नजर थी और जिस तरह की कमेंट्री वहां से आई उसके बाद हमने देखा कि दुनिया भर के बाजारों में तेजी देखने को मिली। यूएस फेड ने ब्याज दरों में बदलाव नहीं किया, ब्याज दर 5.25 से साढ़े पांच परसेंट की रेंज में बरकरार, जो कि एक्सपेक्टेड लाइन पर ही था। लेकिन एक बात जो बाजार को पसंद आई वो ये थी कि फेड चेयरमैन ने ये इंडिकेशन दे दिया है कि 2024 के पहले पहले ब्याज दरों में तीन बार कटौती होगी। इसका इंडिकेशन उन्होंने दिसंबर में भी दिया था और वो जो अनुमान है, वो जो रुख है, वो अभी भी बरकरार रखे हुए हैं और 2024 यानी कि इसी साल तीन बार ब्याज दरों में कटौती की उम्मीद वो दे, अनुमान वो देख रहे हैं। सेकेंड हाफ में ये फैसला लिया जा सकता है। तो इस ये जो कमेंट्री आई उसके बाजार ने उसको काफ़ी पसंद किया और हमने देखा कि शानदार तेजी देखने को मिली जब ये फैसला आया। यूएस में फाइनेंशियल शेयरों में तेजी थी, अमेरिकन एक्सप्रेस में करीब तीन परसेंट की तेजी, वहां पर जो रीजनल बैंकिंग ईटीएफ इंडेक्स है वहां पर तीन परसेंट की बढ़त देखने को मिली और टेक शेयरों में भी मजबूती थी। अगर बड़े टेक कंपनियों के नाम ले जैसे कि अल्फाबेट, मेटा, वहां पर शानदार तेजी देखने को मिली क्योंकि ब्याज दरों में अगर कटौती होती है तो टेक शेयरों को काफी फायदा होता है, तो इसका असर हमने वहां पर भी देखा। अब आज जॉबलेस क्लेम के आंकड़े और घर बिक्री के आंकड़े भी आएंगे, वहां पर भी नजर रहेगी। आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं यूएस फेड की दरों में बदलाव नहीं हुआ और जो बड़े फैसले, जो बड़े कमेंट्री आए हैं वो आपके सामने चल रहे हैं। महंगाई, उनका कहना है कि महंगाई दर धीरे धीरे दो परसेंट के लक्ष्य के पास आ रही है, काफी ज्यादा कमी आई, लेकिन आ, फेड चेयरमैन का कहना है कि जब तक दो परसेंट के पास और जितने भी आर्थिक आंकड़े आ रहे हैं, जो डेटा पॉइंट्स आ रहे हैं, जब तक फेड उनको लेकर कंफर्टेबल नहीं हो जाता तब तक ब्याज दरों में कटौती वो नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन उनका कहना है कि उस तरफ इंडिकेशन अब धीरे-धीरे दिखाई दे रहा है और इसलिए वो कह रहे हैं कि 2024 में तीन बार कटौती की उम्मीद वो दिखा रहे हैं। और उनका एक ये भी कहना है, एक काफी पॉजिटिव पॉइंट निकल कर आया, उनका ये भी कहना है कि लेबर मार्केट मजबूत नजर आ रहा है, लेकिन इसकी वजह से वो ब्याज दरों में कटौती का फैसला टालेंगे नहीं। तो ये भी एक काफी पॉजिटिव पॉइंट निकल कर आया कल फेड के कमेंट्री में। तो फेड की कमेंट्री हम अगर ओवरऑल बात करें तो डविश ही थी, काफ़ी अच्छी कमेंट्री भी निकल कर आई है और उसी पर बाजार ने कल रिएक्ट भी किया। यूरोप बाजार क्योंकि पॉलिसी के पहले यहाँ पर क्लोजिंग हुई है, इस वजह से मिला जुला कारोबार यहाँ पर देखने को मिला, लेकिन बॉन्ड मार्केट और गोल्ड और अगर कच्चे तेल की बात करें तो वहाँ पर भी इसका रिएक्शन देखने को मिला। बॉन्ड यील्ड्स में हल्की नरमी आई, डॉलर इंडेक्स 103 के पास सपाट है, सोना 2200 के ऊपर पहुँच चुका है और कच्चे तेल में भी हमने देखा नरमी देखने को मिली। तो जी ये जितने भी हम आज के लिए क्यूज की बात कर रहे हैं, संकेत की बात कर रहे हैं, वो भारतीय बाजारों के लिए आज सभी के सभी काफी पॉजिटिव नजर आ रहे हैं। तो अच्छी शुरुआत आज भारतीय बाजारों के लिए हो सकती है, लेकिन आज एक्सपायरी भी है तो उस लिहाज से आ, देखना होगा कि आज कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट रहेंगे भारतीय बाजारों के लिए। ये तो था फेड चेयरमैन का बयान और उस पर मार्केट का रिएक्शन भी हमने आपके सामने रखा। लेकिन अब बात करते हैं कि एफआईएस और डीआईएस के किस तरह के आंकड़े निकल कर आ रहे हैं। कैश मार्केट में कल एफआईएस की तरफ से बिकवाली हुई करीब पच्चीस सौ निन्यानवे करोड़ की, वहीं कैश मार्केट में डीआईएस की तरफ से खरीदारी हुई और छब्बीस सौ अड़सठ करोड़ की खरीदारी यहां पर देखने को मिली। तो एक तरफ एफआईएस जहां बिकवाली कर रहे हैं, डीआईएस की तरफ से पूरा पूरा सपोर्ट यहां पर देखने को मिल रहा है। इंडेक्स फ्यूचर की बात करें तो एफआईएस ने 928 करोड़ की बिकवाली की है, वहीं इंडेक्स ऑप्शन में चार हजार निन्यानवे करोड़ की खरीदारी हुई है एफआईएस की तरफ से। बहुत बड़ा आंकड़ा नहीं है, लेकिन खरीदारी का आंकड़ा नेट नेट निकल कर आ रहा है। तो इन तमाम जो डेटा पॉइंट्स निकल कर आ रहे हैं उन्हें आज के लिए कैसे एनालिसिस करें और निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या नजर आ रहे हैं, एक बार ये भी समझ लेते हैं। और आज हमारे साथ अंश जुड़े हैं पूरा एनालिसिस लेकर। अंश, गुड मॉर्निंग, बताइए आज बैंक निफ्टी और निफ्टी के इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या होंगे?
जी बिल्कुल, निफ्टी का चार्ट देखें तो पिछले सेशन में थोड़ा सा हरे निशान में क्लोज होता हुआ नजर आया था। यहाँ पे सपोर्ट देखे तो सबसे पहला सपोर्ट हमें इक्कीस हजार सात सौ का नजर आता है, जो कि प्रीवियस सेशन का लो भी था। यहाँ से नीचे जाता तो सीधे 21,550 पर नजर आता है, जो कि फेब महीने के लोज भी थे। रेजिस्टेंस देखेंगे तो यहाँ पे 21,930 नजर आता है, जो कि 50 डीएमए का लेवल भी है। यहाँ से ऊपर देखें तो फिर 22,120 का दूसरा अहम रेजिस्टेंस दिखता है। निफ्टी बैंक की बात करें तो यहाँ पे पहला सपोर्ट 45,700 पर नजर आता है और वहां से नीचे से रखते तो सीधे 45,000 पर नजर आता है, जो कि फेब महीने का लो था, जहाँ पे एक सपोर्ट बेस भी बना हुआ था। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस देखें तो 46,800 का नजर आता है, जो कि एक रीसेंट रेजिस्टेंस भी था, और वहां से ऊपर देखें तो सीधे 47,250 का दूसरा अहम रेजिस्टेंस दिखता है।
बिल्कुल, तो आज ये कुछ लेवल्स हैं जिस पर कि आपको नज़र रखनी है। बाजार आज अपने अहम सपोर्ट लेवल्स को होल्ड करता हुआ नजर आ सकता है और ऊपर की तरफ के लेवल्स भी आपको अभी अंश बता रहे थे। चलिए बाजार पर और थोड़ा डिटेल में एनालिसिस कर लेते हैं। हमारे साथ बाजार पर रणनीति देने के लिए कुछ ही देर में के आर चौकसी सिक्योरिटीज के हेमंत कपाड़िया भी जुड़ेंगे, तो उनसे भी समझेंगे कि आज के लिए कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे जिन पर कि आपको नज़र रखनी है। आ, लेकिन आ, आ, आपको बता दें कि अभी थोड़ी देर पहले जब अंश से बात हो रही थी तो वो आपको इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल्स और रेजिस्टेंस लेवल्स बता रहे थे। तो आ, ये कुछ लेवल्स होंगे जिस पर कि बाजार की नज़र रहेगी और आज जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल्स हैं वो बाजार कहीं ना कहीं होल्ड करता हुआ नजर आएगा। कल हमने देखा था कि जो क्लोजिंग हुई वो एक रिकवरी के साथ ही हुई। निफ्टी 21,800 के ऊपर की क्लोजिंग कल निफ्टी ने दी है और बैंक निफ्टी की बात करें तो निचले स्तरों से अच्छी रिकवरी यहाँ पर भी देखने को मिली और mid cap small cap index भी कल रिकवर होकर ही बंद हुए थे। अब आज जिस तरीके के संकेत मिल रहे हैं ग्लोबल बाजार से वो भी काफ़ी पॉजिटिव हैं। इस वजह से बैंक निफ्टी के लिए अब ऊपर की राह जो खुल गई है वो छियालीस हज़ार आठ सौ से सैंतालीस हज़ार दो सौ पचास के लेवल्स अब दिखाई दे रहे हैं बैंक निफ्टी के लिए, जो कि अहम रेजिस्टेंस के तौर पर भी काम करेगा। लेकिन ध्यान रखिए आज है Weekly Expiry भी, तो उस लिहाज से भी बाजार में उतार चढ़ाव बना रह सकता है। लेकिन ये जो रेंज आपको आपके सामने हमने रखी उस रेंज के आसपास आप प्ले करते हुए प्ले करने की कोशिश कीजिए। आपकी स्क्रीन पर एक बार निफ्टी के भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल दिखा देते हैं और निफ्टी के लिए जो अहम सपोर्ट और रेजिस्टेंस नज़र आ रहे हैं वो नीचे की तरफ अब इक्कीस हज़ार आठ सौ का है और अगर उसके नीचे फिसला तो इक्कीस हज़ार पाँच सौ तक के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं। ऊपर की तरफ बाईस हज़ार के ऊपर के लेवल्स आज के लिए देखने को मिल सकते हैं, जिस तरह का इंडिकेशन GIFT निफ्टी में भी देखने को मिल रहा है। तो ये जो रेंज है आज इसे आप प्ले करने की कोशिश कीजिए, लेकिन ध्यान रखिए आज Weekly Expiry भी है तो उस लिहाज से उतार चढ़ाव भी बना रह सकता है, तो अपने स्टॉप लॉसेस का भी ध्यान रखिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमारे साथ मार्केट एक्सपर्ट जुड़ नहीं पाए हैं, उनसे हम संपर्क जोड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन अब आपको खबरों वाले शेयर्स बता देते हैं उसके पहले। और शरद हमारे साथ जुड़ चुके हैं ट्रिगर्स और खबरों वाले शेयर्स के लिए। शरद गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले टीवीएस मोटर जो है फोकस में रहने वाला, और इम्पोर्टेंटली यहाँ बता दें कि कंपनी जो है चार प्रेफरेंस शेयर देने वाली अगर आप एक शेयर होल्ड करते हैं। अब याद रखिए जो प्रेफरेंस शेयर आ रहा है एक बोनस के जरिए आ रहा है, लगभग 1900 करोड़ का ये टोटल अमाउंट रहेगा और इसका जो अमाउंट है, जो इशू प्राइस, वो दस रुपये प्रति शेयर पे रहेगा। तो एक टाइप से अवार्ड मिल रहा है आपको शेयर होल्डर्स अगर हैं आप इसके। तो इसके अलावा एक बड़ी हस्ती आई है, है शैलेश हरिभक्ति, उनको जो है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के तौर पे जो है अपॉइंट किया गया है। बड़े नामी जाने सीए हैं और यहाँ पे जो है ऑफ कोर्स एक इम्पॉर्टेंट नाम भी जो है ऐड हो रहा है आपके बोर्ड में। प्रिंस पाइप्स भी फोकस में रहेगा। इन्होंने एक्वायर किया है फॉसेट वेयर की जो फैसिलिटी है और जो ब्रांड है जिसका नाम अक्यूएल है, लगभग 55 करोड़ का टोटल एक्विजिशन और जो फंडिंग होने वाली है ये इंटरनल एक्रुअल के ज़रिए होगा। आज साढ़े ग्यारह बजे इनका कॉन कॉल है जहाँ पे हम ट्रैक करेंगे कि इनकी क्या गाइडेंस हो सकती है आगे जाते हुए, और बाज़ार का मानना है कि अपनी गाइडेंसेस को वो थोड़ी सी रिवाइज कर सकते हैं अपवर्ड बेसिस पे। अब बात करेंगे हम लोग विप्रो की, तो विप्रो में यहाँ पे उन्होंने अपॉइंट किया है एनी मैरी राउलैंड को, उनको सीईओ के तौर पे जो है अपॉइंट किया गया। ये कैपको करके उनकी आर्म है वहाँ पे। इसके अलावा जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सीईओ थे लैंसी लेव, वो अब जो है स्ट्रैटेजिक एडवाइज़र पे ऊपर लेवल पे चले जाएँगे। अब याद रखिए विप्रो में बहुत इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट चेंज और एग्जिट्स हो रही है पिछले चार साल से, तो यहाँ पे भी जो है स्टॉक में बाजार का मानना है कि थोड़ी सी प्रेशर ज़रूर आ सकती है क्योंकि मैनेजमेंट चर्न वो ज़्यादा हो रहा है। सीजी कंज्यूमर इलेक्ट्रिकल्स 3500 सोलर पंपिंग सिस्टम्स का इनका बड़ा ऑर्डर आया है। ये दो स्टेट से आया है, एक महाराष्ट्र से है और दूसरा राजस्थान से है। वही आखिरी स्टॉक आरवीएनएल फोकस में रहेगा। यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंटली देखा जाए तो कंपनी को एल वन बिडर के तौर पे जो है लगभग 170 करोड़ के ऑर्डर्स आए हैं। अब ये जो है साउथ ईस्ट रेलवे से आया है। तो ये सारे स्टॉक्स है जो आज दिन के ट्रेड में फोकस में रहेंगे।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया शरद आपका ये आ, सारा एनालिसिस करने के लिए। तो ये कुछ स्टॉक्स हैं जहां पर कि आपको नजर रखनी है खबरों के चलते। बाजार पर थोड़ा रणनीति समझ लेते हैं आज के लिए। हमारे साथ जुड़ गए हैं के आर चौकसी सिक्योरिटीज के Hemant Kapadia. Hemant ji, thank you so much समय देने के लिए अपना ET Now Swadesh को। आज की ओपनिंग आप कैसे देख रहे हैं, क्योंकि संकेत तो काफी पॉजिटिव नजर आ रहे हैं ग्लोबल मार्केट से, तो उसको देखते हुए और आज एक्सपायरी भी है, तो ऐसे में क्या लेवल्स इंपॉर्टेंट होंगे आज मार्केट के लिए?
Very good morning to Pooja, thank you for having on the show. जैसे आपने बताया, अगर यूएस मार्केट 400 पॉइंट ऊपर है तो स्वाभाविक है कि यहाँ पे भी मार्केट गैप अप ही खुलेंगे। और कल आपने देखा होगा इंट्राडे लोअर लेवल से रिकवरी आके मार्केट प्लस में बंद आया था। तो नियर टर्म में एक आज तो बाउंस बनता है, अब ये सस्टेन करेगा कि नहीं देखना मुश्किल है, आ, वो, वो देखना पड़ेगा। अगर लेवल्स की बात करें तो इंट्राडे अगर आप अगर आप लेवल देखेंगे तो इम्पोर्टेंट लेवल्स आज के लिए आ, आ, रहेगा इक्कीस हजार आठ सौ तेरह। ये आज के लिए इंट्राडे सपोर्ट लेवल बनता है इक्कीस, ये एक स्पॉट लेवल थे इक्कीस हजार आठ सौ तेरह और उसके नीचे इक्कीस सात सौ साठ। अगर रेजिस्टेंस लेवल इंट्राडे की बात करेंगे तो इक्कीस हजार आठ सौ अस्सी और इक्कीस हजार नौ सौ अस्सी। एक इंट्राडे गैप पड़ा है तो यहाँ पे इक्कीस नौ सौ अस्सी के ऊपर ये रेजिस्टेंस आ सकता है। तो मतलब ये लेवल्स है, बाउंस जरूर बनता है, एंड तक प्लस में रहेगा कि नहीं मार्केट, वो वो देखना जरूरी बनता है।
हम्म हम्म ठीक है, तो गैप अप ओपनिंग हो सकती है, लेकिन फिर उसके बाद एंट्री लेने की जल्दबाजी ना करें और थोड़ा वेट करें आज के दिन बाजार को, क्योंकि ये एक्सपायरी भी है तो वो तेज़ी कितनी सस्टेनेबल होती है ये मार्केट ओपनिंग के बाद थोड़ा पंद्रह बीस मिनट रुक जाइए, उसके बाद थोड़ी पिक्चर क्लियर होते हुए नजर आएगी। हेमंत, इसके अलावा स्टॉक स्पेसिफिक रणनीति क्या अपनाएं?
अगर आप देखेंगे पूजा तो बैंक ऑफ बड़ौदा पे बाय कॉल रहेगा इंट्राडे। और बैंक ऑफ बड़ौदा दो टू एटी फोर से लेकर दो सौ चवालीस तक नीचे आया है और काफी ओवरसोल्ड है, वन वे गिरावट हुई है। कल टेक्निकल पैरामीटर्स पे एक अपवर्ड की रिवर्सल दिया है, मतलब एक, एक पॉजिटिव एंड दिया है और इंट्राडे इंडिकेटर बाय में आ चुके हैं। तो एक कॉन्ट्रा बाय कॉल है बाउंस के लिए, तो 249 क्लोजिंग ही है, तो दो सौ उनचास, टू फोर्टी नाइन के आसपास की एंट्री रहेगी, 246 का स्टॉप लॉस रहेगा और 255 का टारगेट रहेगा बैंक ऑफ बड़ौदा। दूसरा स्टॉक जहाँ पे कॉल है वो है गोदरेज प्रॉपर्टीज। ये भी इंट्राडे रहेगा पूजा और ये भी बाय कॉल ही रहेगा और लॉजिक ऑलमोस्ट सेम है। पच्चीस सौ चालीस से लेकर इक्कीस सौ तक वन वे गिरावट हुई है। लास्ट दो दिन से 2100 के आसपास सपोर्ट ले रहा है स्टॉक, ओवरसोल्ड है, इंट्राडे पॉजिटिव डाइवर्जेंस है, इंडिकेटर एमएसीडी वगैरह एक घंटे दो घंटे 60 मिनट 120 मिनट्स के चार्ट पे बाई दे चुके हैं। तो वन सेकेंड ये रिकवरी के लिए प्ले हो रहा है। टू वन थ्री नाइन क्लोजिंग है, तो 2139 का ही एंट्री है, 2129 का स्टॉप लॉस रहेगा और 2159 का टारगेट रहेगा। Risk reward ratio one is to two.
हम्म ठीक है, तो गोदरेज प्रॉपर्टीज खरीदारी करके चलिए 2159 के टारगेट्स के लिए। बैंक ऑफ बड़ौदा में 255 के लेवल्स आज देखने को मिल सकते हैं, तो दोनों कॉल्स में आज तेजी करने की सलाह। Thank you so much Hemant ji आज समय देने के लिए और रणनीति सुझाने के लिए। अब बात करते हैं ब्रोकरेज रिपोर्ट की, हमारे साथ गौरव जुड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर। गौरव गुड मॉर्निंग, बताइए।
जी हाँ, तो सबसे पहले आज शुरुआत करते हैं कमिंस इंडिया के साथ, क्योंकि एचएसबीसी ने यहाँ पे एक रेटिंग अपग्रेड तो किया ही है और इसी के साथ साथ टारगेट प्राइस भी अपग्रेड किया है। 3300 रुपीज़ पे अभी ये टारगेट प्राइस रखा है। तो उनका मानना यह है कि कहीं पे हमने देखा था कि एमिशन नॉर्म्स में चेंजेस हुए हैं और इसी के चलते हुए डिमांड भी जब भी अगर हम बात करें तो काफ़ी स्ट्रांग है और इसी सब के चलते हुए हमें कंपनी में एक वैल्यू ग्रोथ भी देखने को मिल सकता है और मार्जिन भी सुधार सकते हैं। उसके अलावा अगर हम एक्सपोर्ट्स की भी बात करें तो एक्सपोर्ट्स की जो डिमांड जो नीचे गिर रही थी वो कहीं पर बॉटम आउट हो रही है और इसी सब के चलते हुए हमें अच्छा वैल्यूएशन और ग्रोथ देखने को मिल सकता है इस कंपनी में और इसीलिए एक बुलिश व्यू हमें देखने को मिल रहा है। अगली बात करते हैं एवेन्यू सुपरमार्ट की, जहाँ पे सीएलएसए ने इनिशिएट किया है बाय रेटिंग के साथ और टारगेट प्राइस दिया है five thousand one hundred and seven rupees का। तो उनका मानना यह है कि कहीं पे प्राइवेट लेबल्स में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल रहा है और यही जो ग्रोथ है वो नेक्स्ट ड्राइवर बन सकता है मार्केट शेयर गेन के लिए, डीमार्ट के लिए।
उसके अलावा अगर हम देखें तो कंपनी ने अपना लोएस्ट जो प्राइजेस है वो तो बरकरार रखा है क्योंकि उनके ऑपरेशनल कॉस्ट कहीं पे कम है। और अगर हम मार्केट की भी बात करें तो market size total 500 billion dollar से भी ज़्यादा है और इसमें सिर्फ 5% से भी कम जो है वो ऑर्गेनाइज सेक्टर है और इसीलिए कहीं पे काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी देख रही है सी सी एल एस ए को एवेन्यू सुपरमार्ट्स में। अगली बात करते हैं सीमेंट सेक्टर की, जहाँ पे मैक्वेरी ने कई कंपनीज पे टारगेट प्राइस चेंज किया। तो जैसे अंबुजा सीमेंट में उन्होंने टारगेट प्राइस बढ़ा के कर दिया है सिक्स हंड्रेड एंड एट रुपीज़ का, एसीसी में यही टारगेट प्राइस बढ़ा के कर दिया है two thousand five hundred and ninety two rupees का, श्री सीमेंट में टारगेट प्राइस बढ़ा के कर दिया है twenty seven thousand zero and thirty four rupees का। रैमको में अगर बात करें तो वो जो टारगेट प्राइस है वो उन्होंने कट किया है eight hundred and seventy six rupees पे और डालमिया भारत पे भी ये जो टारगेट प्राइस है वो कट करके उन्होंने किया है two thousand two hundred and thirty three rupees पे। तो उनका मानना यह है कि कहीं पे ग्रोथ जो है वो कहीं पे लैक कर रही है, ग्रोथ मतलब काफ़ी अच्छी तो दिखी है बट जो कैटलिस्ट है ग्रोथ के लिए वो कहीं पे लैक कर रहे हैं। आगे जाके नियर टर्म्स में कहीं पे अपसाइड कैटलिस्ट जो है वो कहीं पे मिसिंग दिख रहे हैं। उसके अलावा अगर हम ग्रोथ की बात करें तो स्ट्रक्चरली काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है इंफ्रा में, हाउसिंग में और प्राइवेट केपेक्स में, बट फिलहाल के पूरे एनवायरनमेंट को अगर देखें तो उनका मानना ये है कि कहीं पे हमें डिमांड मॉडरेशन देखने को मिल सकता है फिलहाल के इलेक्शंस के टाइम में, और इसीलिए ये जो चेंज है टारगेट प्राइस में वो किया है मैक्वेरी ने सीमेंट कंपनीज पे। अगली बात करते हैं इंडिया इंटरनेट सेक्टर की, जहाँ पे बर्नस्टीन ने कई कंपनीज पे टारगेट प्राइस चेंज किया है। तो जैसे नायका पे उन्होंने टारगेट प्राइस कट करके हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव रुपीज़ का किया है, इन्फो एज पे यही टारगेट प्राइस उन्होंने बढ़ा के सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का किया है और जोमैटो पे यही टारगेट प्राइस बढ़ा के उन्होंने टू हंड्रेड रुपीज़ का किया है। तो उनका मानना यह है कि कहीं पे इंटरनेट कंपनीज में काफ़ी ग्रोथ सेक्टर में अभी भी काफ़ी एक, एक स्टेज मतलब एकदम स्टार्टिंग के स्टेज में है ये सब कंपनीज। उसके अलावा मार्केट अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी अच्छी है कंपनीज़ के लिए, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है कंपनीज़ के लिए। आगे जाके पेनिट्रेशन की भी अगर बात करें तो काफ़ी कम है, सिर्फ टेन परसेंट पेनिट्रेशन है फिलहाल के लिए इंडिया इंटरनेट कंपनीज़ का, और उसके वजह से काफ़ी हेडरूम है आगे ग्रोथ के लिए। और आगे जाके क्यू एस आर सेगमेंट में कहीं पे हमें ग्रोथ अच्छा देखने को मिल सकता है और इसीलिए उनका एक जोमैटो पे काफ़ी बुलिश व्यू बिल्ट होते हुए देखने को मिल रहा है और इसी के चलते हुए उन्होंने इन कंपनीज़ पे भी अपना टारगेट प्राइस चेंज किया है। तो आगे जाके हम भी इन्हीं सब कंपनीज़ में हमारी नज़र बनाए रखेंगे और देखते हैं कि कैसे ये कंपनीज़ शेयर होल्डर्स के लिए भी आगे जाके रिटर्न्स जनरेट करती है।
ठीक है, तो ये हैं आज के ब्रोकरेज रिपोर्ट। ज़्यादातर मिड कैप स्टॉक्स पर आज व्यूज़ निकल कर आ रहे हैं, तो इस पर आप नजर रखिए। अब बात करेंगे कमोडिटी मार्केट की। रणनीति बताने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं ट्रेड बुल्स सिक्योरिटीज के Bhavik Patel. Bhavik ji, thank you so much समय देने के लिए। तो फाइनली जो बड़ा इवेंट था, फैसला आ चुका है और कुछ पॉजिटिव कमेंट्रीज भी निकल कर आई हैं। यहाँ से पहले सोने चांदी की बात करते हैं। एक कुछ दिन पहले तक नरमी दिखाई दे रही थी, लेकिन अब ये जो कमेंट्री निकल कर आई है, अब उसके बाद से आगे की चाल कैसे रह सकती है और कैसे ट्रेड ले आज?
गुड मॉर्निंग। ये जो दिसंबर में फेड ने एक्सपेक्ट किए थे कि तीन रेट कट ये साल करेंगे, आई थिंक वही व्यू उन्होंने रखा है। तो उसकी वजह से हमने देखा कि सोने और चांदी में uh, कल रात को हमारे मार्केट के बाद एक रिलीफ रैली जरूर से हुई है। तो आज गैप अप ओपनिंग एक्सपेक्टेड है और I think across the board हम आज पॉजिटिव व्यू ही लेके चल सकते हैं। तो सोने और चांदी दोनों में रणनीति मेरी बाय डिप्स की रहेगी, जहाँ पे सोने में सिक्सटी फाइव सेवन फिफ्टी के करीब बाय कर सकते हैं सिक्सटी सिक्स वन हंड्रेड के टारगेट के लिए, और चांदी में अराउंड सेवेंटी फाइव वन हंड्रेड के करीब बाय कर सकते हैं सेवेंटी फाइव एट हंड्रेड के टारगेट के लिए।
ठीक है, तो ये है सलाह सोने पर। और कच्चे तेल में क्या रणनीति होनी चाहिए भाविक जी?
देखिए, कच्चे तेल में हमने तीन चार दिन से काफी एक रनअप देखे देख रहे हैं और अभी आई थिंक थोड़े बहुत अगर देखें तो रशिया के जो रिफाइनरीज जो ऑफलाइन हुए थे ड्रोन अटैक की वजह से, अभी वो वापस से ऑनलाइन होने शुरू हो गए, तो उसकी वजह से कच्चे तेल में थोड़े बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिख रही है। मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा बहुत करेक्शन है वो आज के दिन कंटिन्यू रह सकता है, बट ज़्यादा नहीं लग रहा है। बट आज के दिन ज़रूर से शॉर्ट कर सकते हैं अराउंड सिक्सटी एट ट्वेंटी के करीब, सिक्सटी सेवन फिफ्टी के टारगेट के लिए, और सिक्सटी एट सिक्सटी का स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
ओके, ठीक है, तो यह है सलाह कच्चे तेल पर। और आखिर में भाविक जी, बेस मेटल्स पर भी अपनी सलाह दीजिए।
बेस मेटल्स में कॉपर अभी भी मुझे स्ट्रांग लग रहा है। देखिए, चाइना में काफ़ी कॉपर के स्मेल्टर्स हैं, उन लोगों ने जॉइंट प्रोडक्शन कट किया है, तो वो एक पॉजिटिव है। और ये जो सेंटीमेंट है FOMC के स्टेटमेंट के बाद, वो भी आई थिंक सारे बेस मेटल्स को across the board green tick हम देखने को मिल सकती है आज के दिन। तो कॉपर 752 के करीब बाय कर सकते हैं 758 के टारगेट के लिए, और स्टॉप लॉस रख सकते हैं 749 का।
ओके, थैंक यू भाविक जी समय देने के लिए और ये रणनीति सुझाने के लिए। तो ये हैं आज के top trading ideas commodity market से। अब कुछ ट्रेडिंग आइडियाज बात कर लेते हैं कि इक्विटी मार्केट में कहाँ पर मौके बन रहे हैं। इसमें फाइव पैसा कैपिटल की तरफ से कॉल जो हमें मिल रही है, पहला है अपोलो हॉस्पिटल, तेजी करके चलिए 6300 का होगा लक्ष्य और स्टॉप लॉस है 6030 का। दूसरा स्टॉक होगा लॉरस लैब्स, यहाँ पर आप तेजी करके चलिए 400 का होगा, माफ कीजिएगा बिकवाली करके चलिए 400 का होगा स्टॉप लॉस, टारगेट है 365 का। किरण जानी जैनाम ब्रोकिंग लिमिटेड, उन्होंने जो अपनी कॉल्स भेजी हैं उसमें पहला है डी मार्ट, तेजी करके चलिए 4150 के टारगेट के लिए। और बाटा इंडिया थोड़ा रिस्की है इसलिए स्टॉप लॉसेस का ध्यान रखिए स्टॉक में 1359 का होगा स्टॉप लॉस, टारगेट सुझा रहे हैं 1395 का। तो ये दो कॉल्स किरण जी की तरफ से। एमके ग्लोबल फाइनेंशियल्स ने टीसीएस में खरीदारी करने की सलाह दी है, इकतालीस सौ के लेवल्स वो देख रहे हैं। और दूसरा स्टॉक होगा डी मार्ट, आज इस स्टॉक पर नजर रखिए, काफी सारे एक्सपर्ट इसमें तेजी करने की सलाह दे रहे हैं। डी मार्ट में 4150 के लक्ष्य के लिए आप तेजी करके चलिए। आखिर में चॉइस इक्विटी ब्रोकिंग पीएनबी में तेजी करने की सलाह दी है और आज उनका मानना है कि 119 से 233 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं इस स्टॉक में पीएनबी में, और आईओसी पर भी एक सौ बासठ से एक सौ छियासठ के लेवल्स देखने का अनुमान है। तो ये है आज के टॉप ट्रेडिंग आइडियाज।
चलिए फिलहाल इस शो में इतना।